नमस्कार भारत के पहली डिजिटल मोबाइल न्यूस चैनल में टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलेटिन की शुरुआत करेंगे हेडलाइन से जम्मु कश्मी हिंसा पर सीएम मैबुबा मुफ्ती ने बुला इस सर्वदल ये बैठक नैशनल कॉंफरेंस ने किया बहिशकार वी रोध बदर्शनोर हिंसक जड़पो की वज़े से पिछले 12 दिनों से लगा है कर्फ्यूट दिल्ली में B.S.E.S. के गरमचारी हड़ताल पर कई लाकों में बिजली संकट गहराया स्थाई नोकरी और वेतन बड़ोत्री की है मांग और अब नज़र डालेंगे आज की पांच बड़ी खबरों पार बिएसपी प्रमुक मायवती के खिलाफ आफती जनक टिपणी करने वाले नेता दयाशंकर के खिलाफ एफाईया दर्जोने के बाद पुलिस उनकी तलाश में जुट गई है लखनो पुलिस के सरबाग इस्तित उनका दिकारिक आवास पहुची लेकिन वो वहां नहीं मिले उधर दयाशंकर सिंग की तलाश में बलिया पुलिस भी चुटी हुई है गुरू आरसुबै प्लिस बली एस्तित उनके आवास में पहुची लेकिन वो वहाँ भी नहीं मिले दयाशंकर के खिलाफ लखनों में F.I.A. दर्ज कराई गई है दयाशंकर के बयान पर आपती जताती ओई B.S.P. कारेकरता बीजेपी नेता के खिलाफ सड़क पर उतर कर विरोध पदर्शन कर रहे हैं लखनों के हजरत गंजु में गुरुआर सुबह भारी संख्या में B.S.P. कारेकरताओं ने B.J.P. और दयाशंकर के खिलाफ नारे लगा कर विरोध जताया B.S.P. और T.M.C. ने राजसभा में मायावती के खिलाफ यूपी बीजेपी के उपाध्यक्ष दयाशंकर के बयान को लेकर चर्चा के लिए नोटिस दिया है T.M.C. नेता डेरेक और ब्राइन ने दयाशंकर सिंग को ग्रफतार करने की मांग की है इस मुद्दे पर बुद्वार को भी सदन में जम कर हंगामा हुआ था गुरुआल को B.S.P. समित को उपक्षी दल यूपी बीजेपी के उपाध्यक्ष दयाशंकर सिंग के बयान पर सरकार को खेर सकती है अब B.S.P. कैसे विपक्ष का सामना करती है यह देखने वाली बात होगी दरसल बुद्वार को राज्यसवा में समुचो विपक्ष ने B.S.P. नेता दयाशंकर को ग्रफतार करने के साथ निंदा प्रस्ताव लानी की मांग की थी जिसे B.J.P. दलितों के मुद्दे पर अपने नेता के बयान के बाद बैक फुट पर आ गई थी जमू कश्मिर में भड़की इंसा और जारी गतिरोद के बीच मुख्या मंतरी मैभुवा मुफ्ती ने गुरुवार को सर्वदलिय बैठक बुलाई है बैठक में नैशनल कॉंफरेंस को छोड़कर बाकी पार्टियों के नेता पहुचे है नैशनल कॉंफरेंस ने बैठक का बहिशकार किया है सियम मुफ्ती ने राज्ये में शांती बहाली पर चर्चा के लिए सभी पार्टियों के नेताओं को बुलाया है आतंकी बुर्हानवानी की मोत के बाद राजे में हालात बिगड गए हैं लगातार हो रहे विरोध पदरशनों और हिंसक जड़पों की वज़े से कई लाकों में बीते 12 दिनों से कर्फ्यू लागू है बता दे की कश्मीर घाटी में भड़की इंसा में अब तक कम से कम 44 लोगों की मोत हो चुकी है जबकि 2000 से ज्यादा लोग घायल हुए है साथी 16 सो से ज्यादा सुरक्षा कर्मी भी जख्रमी हुए है दिली में एक वर फिर बिजली का मुद्ध घहराने लगा है राजदानी के लगबग दोती हाई इससे में बिजली वितरन का जिम्मा संबालने वाली प्राइवेट कमपनी बी एस एस के करमचारियों के एक बड़ा खेमा हरताल पर चला गया है ऐसे में कई लाकों में घंटो बिजली गुल रहने से उमस और गर्मी में लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा करमचारियों में ज्यादतर अरताल पर वो रहे जिनके जिम्मे रख रखाओ की जिम्मेदारी होती है इसलिए जहां एक बार विजली चली गई वहां दुबारा जूडी ही नहीं करमचारियों के मांग अपनी नोकरी को पक्की करने की है क्योंकि अब तक B.S.E.S. ज्यादतर कोंटक्ट के करमचारियों से ही काम चलाता है इसके अलावा बेतन बढ़ाना और फिल्ड में काम करें लोगों को आने जाने के लिए पैट्रोल देने जैसी मांग भी शामिल है दुबाई में अमरिटसर आई स्पाइस जेट के फ्लाइट में गुरुआर को संदिक्द बैग मिलने से संसनी फैल गई फ्लाइट में संदिक्द बैग मिलने की सूचनँ पर अमरिटसर आईerपोर्ट पर सुरुक्षा बढ़ा दी गई है सूतरों के मताबिक फ्लाइट को शेहर के भारी इलाके में ले जाया गया जहां संदिक्द बैग की जाच की जा रही है अब तक स्पाइस जेट के और से संबन में कोई बयान जारी नहीं किया गया है मामले की जाच जारी है अब देखते हैं खबरे जल्दी जल्दी चार हपते की गरववती महिला जो रेव पीडिता भी है के गरवपात कानून को चिनोती देने संबन्दी आचिका पर सुप्रिम कोट ने के इंद्र सरकार और महारास्ट्रे सरकार को नोटिस जारी किया है एसी ने दोनों ही सरकारों से इस मामले में कल तक जवाब देने को कहा है एक गरववती रेव पीडिता की जान खत्रे में है देश के गरवपात कानून के करण वो 24 हपते के गरव को नहीं गिरा पा रही है जबकि बच्चों का ऐसा रोग है जिसमें बच्चे के भी बच्चने की संभावना नहीं है अब सुप्रिम कोड इस मामले की ततकाल सुनवाई करने को राज ही हो गया है और आज इस पर सुनवाई हुई रेव पिडिता ने कानूनी तोरपर 24 हपते के अपने गरव में पल रेव बच्चों को गिराने यानि गरव पात कहनूमती के लिए सुप्रिम कोड में आचिका दायर की भारते कानून उस महिला को उसकी इजाज़त नहीं देता देश भरके रेलवे स्टेशनों को एरपोर्ट की तर्ज़ पर डवलप करने के सपने को पूरा करने के काम में दूसरे देशों की मदद लेने की रेलवे की कोशिश रंग लाती दिख रही है रेल मंतराले चीन, बेल्जियम, फ्रांस और जर्मनी के साथ रेल्वे स्टेशनों को विक्सित करने के मस्तले पर बातचित कर रहा है I.R.S.D.C. के साथ मिलकर चाइना रेल्वे कंस्ट्रक्शन, इंजिनियरिंग ग्रूप न्यू भुनेश्वार रेल्वे स्टेशन और बयपन हली रेल्वे स्टेशन को डवलप करेगा भारतिय रेल्वे बेल्वे बेल्जियम के साथ स्टेशनों की जमीन और एयर स्पेस को डवलप करने को लेकर बातचित कर रही है बेल्जियम के साथ भारतिय रेलवे जॉइंट वेंचेर कंपनी बना कर बुंबई सेंट्रल जॉम्मू जैपूर और वार्नसी रेलवे स्टेशनों को कमर्शियल तरीके से विक्सित करेगी फिल्म जगत में कभी अपिनया का जल्वा भी खेरने वाली ममता कुलकर्णी ने अपने उपर लगेड ड्रक्स डैकेट के आरोपों से इंकार किया है उन्हें अपने पुरुष मित्र विक्की गोस्वामी को निर्दोष बताया ममता फिलाल केन्या में है उन्होंने कहा कि वो भारत से भाग नहीं रही है बॉलिवुड पर 90 के दशक में अपनी धाग जमाने वाली ममता ने कहा उन्हें ड्रग से नफरत है ममता ने कहा कि उन्हें मालूम है कि विक्की कोई गलत काम नहीं कर सकता है और अगर वो ऐसा करेगा तो वो उसे और खुद को मार देंगी उन्होंने कहा कि मुंबई पुलिस ने गलत लड़की पर इल्जाम लगाया है उन्होंने कहा मेरा सच मैं जानती हूँ मुझे और किसी की ज़रूरत नहीं है आतंग की संगटन ISIS सीरिया इराक और अफगानिस्तान की तजपर भारत में भी पैन इंडिया मोडियूल तयार करने की कोशिश में है AIA की चार्जशीट में इस बात का खुलासा हुआ की सीरिया में बैठा हुआ शफी अमार उस यूसूफ अलहिंदी पूरे देश में अलग-अलग मोडियूल को ओपरेट कर रहा है इतना ही नहीं शफी इस देश में AIA का आतंक फिलाने के लिए नकसलियों से संपर्क साधा था ताकि नकसलियों की मोडस ओपरेंडी को समझ कर उसका इस्तमाल कर सके शफी ने AIA के पैन इंडिया मोडिय के लिए नकसलियों को हतियार भी खरिदने की योजना बनाई थी NIA की चार्जशीट में इस बात का भी खुलासा है कि शफी अर्मार हिंदुस्तान में विखलाफत के हिसाब से शूरा कॉंसिल तयार कर रहा था आतंकी संगठन AIA का गड़ बना चुके बांगलादेश से 270 लोग लापता है अधिकारियों ने आशंका जताई है कि लापता लोग AIA से जुड़ सकते हैं सुत्रों के मुताबिक अगर यह आशंका सही साबित हुई तो बांगलादेश में बड़े आतंकी हमले का खत्रा बढ़ जाएगा लापता लोगों में ज्यादा तर यूवा हैं बांगलादेश की पुलिस लापता लोगों की तलाश शुरू कर दी है देश की सुरक्षा बल रैपिड एक्षन बटालियन के प्रौक्ता ने कल बताया कि इन यूवकों की तलाश आतंकवादी हमले की घटना के बाद आतंकवादियों के विरुद शुरू किये गए अभिय जन बटाया कि जिन लापता लूपों की तलाश की जा रही है उनमें से कई यूवक सेवारत और आवकाश ग्रहन कर चुके सेना के अधिकारियों प्रशास्निक अधिकारियों और विवसायों के बेटे हैं खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रही है मैट्रो टीवी के साथ नमस्कार